Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 20 फरवरी 2023, फागुन अमावस्या पर चंद्रमा कुंभ राशि और धनिष्ठा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ दिशा रहेगी वायव्य, राहु काल रहेगा सुबह साढ़े सात बजे से लेकर नौ बजे तक का। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट से लेकर दोपहर में बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक। विशेष क्या है, सोमवती अमावस्या है, विशेष दिन है और फागुन अमावस्या है। और ऐसे में आपको बताएंगे सोमवती अमावस्या के दिन कैसे आपको आर्थिक संपन्नता मिलेगी। खास दिन है धन की बरसात का, आर्थिक संपन्नता का। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। कामकाज के विषय में महत्वपूर्ण फैसले लेंगे, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, लंबी यात्रा के योग हैं, तरक्की में आ रही बाधाएं दूर होंगी। बस अपनी सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि पूजा घर में सफ़ेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। सामाजिक समारोह में शिरकत करेंगे, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, दाम्पत्य जीवन खुशनुमा रहेगा, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, दूसरों के वाद विवाद में ना पड़ें। उपाय ये करें कि शिवालय में मावे का भोग लगाएं यानी खोया। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। धर्म कर्म में हिस्सा लेंगे, कामकाज में आलस्य से बचें, कारोबार में विस्तार के लिए कर्ज लेंगे, बुरी आदतों से बचें, घरेलू काम निपटाने में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि कटोरी में चीनी भरकर उत्तर पश्चिम दिशा में रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। प्रेम जीवन रसिक रहेगा, दाम्पत्य सुखद रहेगा, व्यवहार से लोग आकर्षित होंगे, भाई बहन से संबंध सुधरेंगे, संतान से सुख प्राप्त होगा, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि मस्तक पर चंदन से तिलक करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। अहम फैसले लेंगे, कारोबारियों को बड़ा लाभ होगा, निवेश से लाभ के योग हैं, रोजगार में बदलाव लाने से बचें, परिजनों की मदद से रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए पानी रखें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। नई कारोबारी तकनीक से लाभ होगा, आय में वृद्धि होगी, कामकाज बढ़ने से तनाव में रहेंगे, दफ्तर में सहकर्मियों से परेशान रहेंगे, धर्म कर्म में जो है वो रुचि बढ़ेगी। उपाय ये करें कि जेब में सफ़ेद रुमाल रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। आर्थिक मामले में किसी पर भरोसा ना करें, संबंधों में सुधार आएगा, हर काम सोच समझ करके करें, नौकरी में तरक्की के योग हैं, घरेलू माहौल मधुर रहेगा। उपाय ये करें कि चांदी के आभूषण पहने, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कारोबारी, कारोबार में मंदी रहेगी, व्यवहार से लोग दुखी रहेंगे, रोजगार के लिए कर्ज लेना पड़ेगा, महत्वपूर्ण काम में सफलता मिलेगी, हालांकि बेकार के विवादों से दूर रहें। उपाय ये करें कि घर के वायव्य कोण में पानी का बर्तन रखें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। अचानक धन लाभ के योग हैं, कामकाज से लोग प्रभावित होंगे, आर्थिक पक्ष में सुधार आएगा, खास मित्र मिलने घर आएंगे, प्रेम जीवन में मिठास रहेगी। उपाय ये करें कि ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। लंबे समय से चल रहे विवाद सुलझेंगे, संतान से सुख मिलेगा, विदेश से लाभ के योग हैं, जीवन साथी के सहयोग से कार्य पूरे होंगे, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि तुलसी पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कामकाज में कड़ी मेहनत करेंगे, मन में नए विचार आएंगे, व्यवहार और आचरण में बदलाव लाएं, परिजनों के व्यवहार से दुखी रहेंगे, सेहत का ख्याल रखें। उपाय ये करें कि दूध में शहद मिलाकर पिएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। पारिवारिक विवाद के योग हैं, जल्दबाजी में फैसले लेने से बचें, कोई नई जिम्मेदारी मिलने के योग हैं, पैर में चोट लगने की संभावना है, दाम्पत्य में मधुरता रहेगी। उपाय ये करें कि पीपल के नीचे चंदन की अगरबत्ती जलाएं, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो आर्थिक संपन्नता लाएगा आपके जीवन में। देखिए विशेष दिन है, सोमवती अमावस्या का दिन है, फागुन अमावस्या का दिन है, ऐसे में देवाधिदेव महादेव के पूजन का विधान है और अश्वत्थ यानी कि पीपल के पूजन का विधान है। तो क्या करें, पीपल का पूजन करें और हल्दी से कच्चा सूत उसे पीला कर लें और पीपल की 108 परिक्रमाएं लेते हुए गांठ बांधकर पीपल पे उसे लपेटते जाएं 108 परिक्रमा में, और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करते जाएं, ओम अंबुजालाय नमः। विशेष पीपल का मंत्र है, आश्वस्त करता हूं आपको, आर्थिक संपन्नता निश्चित मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।